Hello students, welcome to our channel Maahi biology classes. हम पढ़ रहे हैं ह्यूमन फिजियोलॉजी को, जिसमें हम ऑलरेडी मुख गुहा को पढ़ चुके हैं। आपके एलिमेंट्री कैनल, आहार नाल के जो जो भाग होते हैं मैं वो आपको बता चुकी हूँ। उसमें जो हमारा फर्स्ट पार्ट होता है मुख गुहा, उसको हम पढ़ चुके हैं। उसमें क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है, किस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये टॉपिक मैं ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ। आज हम ग्रसनी को पढ़ेंगे, साथ साथ ग्रासनली को पढ़ेंगे, जिसको फेरिंग्स और ईसोफेगस बोलते हैं। ठीक है, देखिए अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें या फिर आपकी NEET एग्जामिनेशन की बात करें तो एक लिमिटेड चीज़ें पढ़नी होती हैं हमें। अगर हम देखें, हम मुख गुहा को ही पढ़ना चाहेंगे तो हम पूरे एक महीने तक उसको ही पढ़ते रहें, इतना कुछ है। बट जो हमारे काम का नहीं है उसको पढ़कर हमारा कोई फ़ायदा नहीं है। तो हमने वही चीज़ों को पढ़ना है जो हमारे एनसीईआरटी से रिलेटेड है, हमारे NEET एग्जामिनेशन से रिलेटेड है। हमने एग्ज़ाम के पैटर्न को बिल्कुल नहीं भूलना है। ठीक है, बाकी जो भी चीज़ एक्स्ट्रा होगी या जो भी प्रीवियस क्वेश्चन जो पहले पूछा गया हो या पूछे जाने की उसकी पॉसिबिलिटी हो, वो मैं मेरे दूसरे चैनल पर क्वेश्चन सीरीज़ जो शुरू की है ten thousand plus question series, वहाँ पर आपको करा दूँगी। वहीं पर आपको एक्सप्लेनेशन भी दे दूँगी कि वो क्यों होता है। तो अगर आपने अभी तक उस चैनल पर नहीं गए हैं, बहुत कम बच्चे, बहुत ही कम बच्चे वहाँ पर गए हैं अभी तक, तो बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो सीरीज़, आप सोच भी नहीं सकते हो। तो जाइए उस सीरीज़ को ज्वाइन कीजिए, उसमें पार्ट डले हुए हैं, फर्स्ट सेकंड करके सारे पार्ट आपको दिए जा रहे हैं। फर्स्ट पार्ट से उसे देखना शुरू कीजिए, क्योंकि जब हम स्टार्टिंग से देखेंगे कुछ कौन चीज़ें ऐसी हैं जो रिपीट होती हैं तो हम वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। मैंने सब वहाँ एक्सप्लेन कर रखा है, तो जाके उस सीरीज़ को ज्वाइन ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है, और उसका लिंक जो है वो आपको कम्युनिटी पर मिल जाएगा। साथ ही जो ये जो वीडियो होगी इसके कमेंट बॉक्स में भी आपको उस चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए हम पढ़ रहे थे ह्यूमन फिजियोलॉजी में, जिसमें हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे थे पाचन एवं अवशोषण। मुख गुहा में हमने देखा मुख गुहा का क्या अरेंजमेंट होता है। उसके बाद आप देखिए मुख गुहा आपकी खुलती है ग्रसनी के अंदर, फेरिंग्स के अंदर। आपका मैंने पैलेट बताया था, पैलेट तालु जिसे हम बोलते हैं, जो ऊपर की तरफ होता है, जो रूफ को घेरे हुए है मुख गुहा की, वो क्या है, तालु है। दो प्रकार का होता है आपका, एक होता है हार्ड और एक होता है सॉफ्ट। ठीक है, तो जो सॉफ्ट पैलेट है वो आपका फेरिंग्स की तरफ खुलता है, फेरिंग्स में खुलता है। और वो उससे क्या होता है, हार्ड पैलेट हमारे लिए क्यों ज़रूरी था, जो कठोर तालु था उसमें क्या होता है कि वो भोजन को एक जगह रखने के लिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट होता है, ताकि हम भोजन को अच्छे से चबा सकें, जिह्वा जो है और लार ग्रंथियाँ जो हैं उसमें लार को मिला सकें, जीभ म्यूकस वगैरह ये सब उसमें मिल सके और जिस जिसको उससे निगलने में आसानी हो जाए। और जो सॉफ्ट पैलेट है, चिकना तालू जो है, वो उसको निगलने में सहायता करता है। ठीक है, आज हम बात करते हैं ग्रसनी की। आप मिरर के अंदर देखिए, अपने ऐसे मुंह को ओपन करके देखेंगे तो आपको जो बताया था उवुला हैंगिंग स्ट्रक्चर एक लटका हुआ है, वो उवुला होता है, वो आपका। उसके पीछे आप देखेंगे तो आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऐसे ही बनता है जिस टाइप से आपको बता रहे हैं वैसे सुन लीजिए। देखिए वहाँ पर होते हैं लसीकाणु ऊतक। लसीकाणु ऊतक किस प्रकृति के होते हैं, मतलब डिफेंसिव प्रकृति के होते हैं, ये हमारी सुरक्षा करते हैं लोग रोगों से लड़ने में, इन्फेक्शन से मतलब फाइट करते हैं, ठीक है। पूरी वाल्डियर रिंग बन जाती है, इस साइड भी होते हैं, इस तरह से रिंग बनी भी होती है। अगर हम देखें, हम अपने माउथ का एक स्ट्रक्चर को देखते हैं कि अगर हम देखें, मुंह को करें, खोलेंगे तो ऐसे गोल स्ट्रक्चर मिलेगा। यहाँ पर भी आपको मिलते हैं वो दो, यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें पैलेटाइन टॉन्सिल्स बोलते हैं, और यहाँ पर लिंगुअल टॉन्सिल यहाँ पर। तो ये जो है सब पूरा वाल्डियर रिंग को बनाते हैं। वाल्डियर रिंग कहाँ देखने मिलती है, क्या होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कहाँ होता है आपको वाल्डियर रिंग? मुख में देखने मिलती है, पीछे की तरफ फेरिंग्स वाले पार्ट में। वहाँ ये क्या करते हैं, ये डिफेंसिव प्रकृति के होते हैं कि नॉर्मल तो टॉन्सिल सभी के मुंह में होते हैं, सभी के हैं, बट उसमें अगर नॉर्मल कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ना ही उसमें कोई दर्द आपको दिखाई मिलेगा। लेकिन अगर उसमें कोई भी इन्फेक्शन हो जाए, इन्फ्लेमेशन हो जाए, सूजन वगैरह, इससे क्या होता है, इससे होता ये है कि उसमें पेन शुरू हो जाता है। जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ ठंडा खा लें, कुछ खट्टा खा लें तो उनकी आवाज़, गले में दर्द होने लगता है। तो वो क्या है, वो एक प्रॉब्लम है जिसको टॉन्सिलाइटिस बोलते हैं, वो एक बीमारी है, ठीक है। बाकी टॉन्सिल नॉर्मल सभी के शरीर में होते हैं और इनका काम क्या होता है, डिफेंसिव होता है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए फेरिंग्स जो है, ग्रसनी जो होती है वो तीन टाइप की होती है। नासा फेरिंग्स जो नोज से हम सांस वगैरह लेते हैं, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरा चलता है, श्वास ब्रीथिंग वगैरह, वो क्या करती है, हवा को, वायु को लेके जाती है नासा फेरिंग्स श्वास नली में। दूसरा होता है आपका ओरोफेरिंग्स, जहाँ से भोजन होकर गुजरता है, और ये लिंगुअल फेरिंग्स, ठीक है। तीन टाइप का होता है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। बाकी उसके बाद जो ग्रसनी है वो जाके ग्रास नली के अंदर खुलती है। ग्रसनी जो है वो जाकर आपकी ग्रास नली के अंदर खुलती है, इसको ईसोफेगस बोलते हैं, ठीक है। ऐसे नाम भी याद रखना होता है। इंग्लिश के टर्म मैंने आपको बताया है कि हमेशा आपने याद रखने हैं, आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। आपको कई बार समझ नहीं आएगा तो आप इससे चेक कर सकते हैं, ठीक है। ईसोफेगस कई जगह पे ई भी यूज़ होता है, वो भी ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये फेरिंग्स और ईसोफेगस। अब ईसोफेगस क्या है, जो फूड को हमने माउथ कैविटी के अंदर, मुंह के अंदर जिसको चबाया, बोलस, वो बोलस कहलाता है। जब जो फूड चबाने के बाद हम निगलते हैं ईसोफेगस के थ्रू, जिसको स्टमक में बोलते हैं, उसको बोलस बोलते हैं, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है।
तो उसका क्या होता है, वो ईसोफेगस के थ्रू स्टमक से जाता है। हमने पूरा सीक्वेंस पढ़ा था। पहला होता है मुख गुहा, जिसमें हम देखते हैं मुख को देखते हैं। मुख के बाद आता है आपका ग्रसनी, ग्रसनी ग्रास नली में, उसके बाद आमाशय, फिर आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, फिर बड़ी आंत। तो आपका जो इस, ये ईसोफेगस है, ग्रास नली है, ये क्या करता है, ये आपकी मुख गुहा को, जो मुख गुहा है वो उसको आमाशय से जोड़ता है, ठीक है। और भोजन को मुख गुहा से लेकर कहाँ पहुँचाता है, पहुँचाता है आमाशय के अंदर, ठीक है। इस चीज़ को भी ध्यान रखना है। देखिए अब ये होता क्या है, ये एक होलो ट्यूब है, स्ट्रेट होलो ट्यूब है, संकरी ट्यूब है, जिसमें क्या होता है भोजन, और ये इसकी लेंथ कितनी होती है, 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। होलो ट्यूब है, यहाँ से भोजन, होलो का मतलब संकरी ट्यूब है, और उसमें क्या होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये खाली है, अगर ये ऐसे ही खाली होगी अंदर से तो उसमें क्या होगा, एयर भर जाएगी, जो कि एयर तो गलत हो जाएगा अगर ईसोफेगस के अंदर भर जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, लंबवत फोल्ड्स देखने को मिलते हैं। लंबवत फोल्ड्स, देखिए अगर मैं कहूँ तो इस तरह से लंबवत फोल्ड्स होते हैं, उसमें जब भोजन को जाना होगा तो वो ओपन हो जाएंगे, अदरवाइज ये बंद रहेंगे। बंद रहेंगे इससे मतलब है कि ये, ये क्या, क्या क्यों है ये लंबवत जो फोल्ड है, ये है आपके एयर की एंट्री को रोकने के लिए, मतलब एयर ना घुस जाए, वायु उसके अंदर ना घुस जाए, ठीक है। अब एक चीज़ और, जब भोजन मुख गुहा से आपकी इस, इस ईसोफेगस के अंदर आता है तो बीच में श्वास नली, देखिए ईसोफेगस है कहाँ, ईसोफेगस है श्वास नली के पीछे, इस चीज़ को ध्यान रखनी है, छोटी सी चीज़ है, स्टेटमेंट में पूछ ली जाती है, गलत हो जाता है। ईसोफेगस जो आपकी ग्रास नली है, जो ट्रैकिया जिसको श्वास नली बोलते हैं, उसके पीछे है, आगे नहीं है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, अगर जब हम भोजन को निगल रहे हैं तो श्वास नली भी अगर ओपन रह जाएगी तो भोजन ऐसा है, क्योंकि ग्रसनी जो है वो एक ही पार्ट है, मतलब भोजन के लिए उभयनिष्ठ पथ है, भोजन के लिए भी और वायु के लिए भी। तो यहाँ पर एक कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है, जिसको बोलते हैं उपास्थि से बना फ्लैप होता है, उसको बोलते हैं हम गांठी ढक्कन, गांठी ढक्कन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं आप एपीग्लोटिस, ठीक है। एपीग्लोटिस क्या करता है, एपीग्लोटिस एंट्री को प्रिवेंट कर देता है ट्रैकिया के अंदर। ट्रैकिया को क्या करेगा, ये ट्रैकिया को ढक देता है, ट्रैकिया को ढक देगा तो भोजन जो है ट्रैकिया में नहीं जाएगा, आपका ईसोफेगस में ही पहुंचेगा। ये है इंपॉर्टेंट। इस पे क्वेश्चन भी मैंने आपको इसी चैनल पर करा रखे हैं कि आपका जो ईसोफेगस, जो आपका एपिग्लॉटिस है वो क्या करता है, ये ग्लॉटिस की कवरिंग है और ये करता क्या है, भोजन को ट्रैकिया के अंदर जो श्वास नली है उसमें जाने से रोकता है, उसको बंद कर लेता है। इसलिए हम बोलते हैं, बड़े हमारे घर के बोलते हैं कि हम जब भोजन कर रहे हो तो हमें बात नहीं करनी चाहिए, गलत मैनर्स है, तमीज़, अच्छी तमीज़ नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है। वो मैनर्स वैनर्स तो एक अलग की बात है, उसका रीज़न साइंटिफिक है। अगर हम खाते समय बात करेंगे तो हमें अचानक से धसका लग सकता है, जिससे हमारा वो धसका लगता क्यों है, क्योंकि एपिग्लॉटिस प्रॉपर बंद नहीं हो पाता है, वो एकदम से बंद होता है तो फिर वो खांसी आती है या धसका आती है बात करते समय, अगर हम ऐसा कुछ कर रहे हैं या दूसरी किसी भी वजह से ऐसा हो सकता है। तो एपिग्लॉटिस के ऊपर बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन वन बाय ऐसे ही सीधे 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 पूछा गया है बार बार एपिग्लॉटिस क्या है और क्या करता है, ठीक है। एक बार जो क्वेश्चन आपको पाचन एवं अवशोषण में करा रखे हैं उसको एक बार जाकर देख लेना, वहाँ पर पता चल जाएगा क्वेश्चन कैसे बनता है। बाकी हम वहाँ पर तो क्वेश्चन सीरीज को कर रहे हैं, ठीक है। देखिए अब एपिग्लॉटिस हमें, अब हमें ग्रास नली का पता चला। ग्रास नली हमारी क्या है, 25 सेंटीमीटर एक ट्यूब के समान है, नली के समान, जो आपकी मुख गुहा को अमाशय से जोड़ती है, ठीक है। संकरी होती है, स्ट्रेट होती है, सीधी होती है। लेकिन देखिए जहाँ पर ये, यहाँ ये तो हमें स्ट्रेट दिखाई दे रही है, ऐसे स्ट्रेट है, लेकिन जहाँ पर ये अमाशय से जुड़ती है, मानिए ये हमारी मुख गुहा है, ये इसोफेगस हो गया, जहाँ पर ये अमाशय से जुड़ती है, ये अमाशय होगा हमारा जो जे शेप होता है, ये जहाँ पर अमाशय से जुड़ती है, यहाँ पर ये आपको बैंड दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, दिखाई पड़ रहा है बैंड। तो ये थोड़ा सा मतलब कर्व हो जाता है, थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है। इसका रीज़न क्या है, रीज़न है यहाँ पे संकोचक तो होता है, यहाँ पर संकोचक भी होता है, स्फिंक्टर, स्फिंक्टर को हम वॉल्व, वॉल्व बोल सकते हैं, मतलब जो कस लेता है चीज़ को, मतलब कि इस यहाँ से जब स्टमक में भोजन आ जाए तो उसका बैक फ्लो ना हो जाए, लेकिन उसको हम ट्रू वाल्व नहीं बोलेंगे क्योंकि ट्रू वाल्व कभी भी बैक फ्लो कभी भी नहीं पॉसिबल हो सकता। लेकिन हम वॉमिटिंग जैसा देखते हैं तो उसको हम ट्रू वाल्व नहीं बोलेंगे, लेकिन वो लाइक का वाल्व होता है, जो भोजन यहाँ पर अगर स्टोर है तो उसका बैक फ्लो ना हो, उसका जो भी प्रोसेस चल रहा है, केमिकल प्रोसेस, कोई भी मैकेनिकल प्रोसेस, वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाए, उसका बैक फ्लो ना हो, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना है। मस्कुलर यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए ये जो है आपका इसोफेगस, इसोफेगस संकरी ट्यूब है, मस्कुलर है। यहाँ पर आपको ग्रंथियाँ भी देखने मिलती हैं, श्लेष्मिक ग्रंथियाँ, जो क्या करती हैं, श्लेष्म को ऐड करती हैं लुब्रिकेशन के लिए, मतलब चिकनाहट के लिए। देखिए कोई भी चीज़ यहाँ से ये हमें दिख रहा है कि एक ट्यूब के समान है, ठीक है, एक ट्यूब के समान है। हमने यहाँ से भोजन को निकला, भोजन का बोलस यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, धीरे धीरे मतलब एक संकुचन से एक किसी सीरीज़ के थ्रू जाता है, किसी क्रम के थ्रू जाता है, सीधे नहीं है कि ऐसे यहाँ से भोजन आया और वो ठप से यहाँ अमाशय में चला गया, नहीं। मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन, संकुचन देखने मिलते हैं, उनको बोलते हैं पेरिस्टाल्टे, पेरिस्टालसिस, प्रानुकंचन गतिविधियाँ। वो क्या करती हैं उसके थ्रू आहार नाल में देखिए भोजन को आगे बढ़ाने के लिए आहार नाल, हम भोजन का ये तो सारा प्रोसेस चल रहा है, भोजन के हम डाइजेस्टिव सिस्टम क्यों पढ़ रहे हैं, पाचन तंत्र को, भोजन का ही सारा सिस्टम चल रहा है। हमने खाया, उसको इंजेस्ट अंदर लिया, उसको ही तो हमने पचाना है, उसको ही तो बाद में एब्जॉर्ब करना है। तो आहार नाल के अंदर भोजन को आगे बढ़ाने के लिए जो प्रोसेस होती है उनको प्रानुकंचन गतिविधियाँ बोलते हैं, पेरिस्टालसिस बोलते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये एक पेरिस्टालसिस के थ्रू, प्रानुकंचन गतिविधियों के थ्रू यहाँ से यहाँ जाएगा। यहाँ पर वॉल्व भी प्रेजेंट होता है।
और यहाँ पर वो वॉल्व इसके क्या करता है, बैक फ्लो को रोकता है। उसके बाद भोजन पहुँचता है हमारे आमाशय के अंदर। आमाशय के अंदर हमें पता है चार से पाँच घंटे तक भोजन स्टोर रहता है। यहाँ पर उसका केमिकल प्रोसेस शुरू होता है। केमिकल प्रोसेस, जो भोजन का केमिकल प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है मुख गुहा में, लेकिन वो कंप्लीट नहीं होता है। जब हम केमिकल प्रोसेस की बात करेंगे वो हम देखेंगे। अभी हम भोजन की बात कर रहे हैं, हम उसको कहाँ से कहाँ लेके जा रहे हैं, क्या क्या हमें चेंजेस देखने मिल रहे हैं, ठीक है। प्राणुकंचन गतिविधियों का पता चला। अब देखिए ये प्रेजेंट आपका ये प्रेजेंट है, और जो मैंने आपको सीक्वेंस बता रखा था बच्चों, उस सीक्वेंस को बिल्कुल नहीं भूलना है। आप ह्यूमन फिजियोलॉजी को पढ़ रहे हैं, मतलब अपने शरीर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो इंटरेस्टेड है कोई भी, कोई ऐसी कोई बुरी चीज़, मतलब ऐसा कोई टफ टॉपिक नहीं है। हम इंटरेस्ट लेंगे, इंटरेस्ट से पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसमें, ठीक है। हमें पता चला। अब देखिए एयर को भी प्रिवेंट करने के लिए यहाँ पे क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल फ्लैप से होते हैं, वो क्या करते हैं, इसको एयर की एंट्री को रोकते हैं। यहाँ पर श्लेष्मिक ग्रंथियाँ भी होती हैं जो श्लेष्म को छोड़ती हैं, जिससे लुब्रिकेशन होती है, चिकनाहट होती है। भोजन धीरे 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 करके प्रनुकंचन विधियों द्वारा क्या करता है, आगे बढ़ता है और अमाशय तक पहुँचता है, ठीक है। ये इतना ही आपने यहाँ पर ध्यान के रखना है। लसीकाणु ऊतक के बारे में ध्यान रखता है जो वॉल्डियर रिंग को बनाती हैं। उसके बाद ये कहाँ पर है, ट्रैकिया से पीछे है, ये भी ध्यान रखना है आपने। तो देखिए हम अपने बॉडी को तीन पार्ट में बांटते हैं। अगर हम कहें तो सिर होता है हेड, थोरेक्स होता है हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन, ठीक है, तीन पार्ट में बटा होता है, तीन पार्ट में बटा है। अगर हम देखें तो थोरेक्स कहाँ पर है, जहाँ पर हमारे फेफड़े प्रेजेंट होते हैं, वो वाला थोरेक्स वाला पार्ट है, थोरेक्स, वहीं पर आपका ये प्रेजेंट होता है, आपका ईसोफेगस जो आपका ग्रास नली है वहीं पर प्रेजेंट होता है। बाकी हमारा एब्डोमेन कहाँ से शुरू होता है, उसके बीच की सीमा है डायफ्राम। डायफ्राम स्तनधारियों की मतलब एक अद्भुत कहेंगे एक अभिलक्षण है, स्तनधारियों में ही देखने को मिलता है डायफ्राम, जिसका शोषण में जब हम शोषण ब्रीथिंग वगैरह ये जो होता है आगे वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, जो आगे चैप्टर आएगा अभी हम शोषण को पढ़ेंगे, जब उसमें क्या होता है बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके डायफ्राम का। तो डायफ्राम उसकी सीमा है, डायफ्राम से नीचे क्या है हमारा एब्डोमेन है। तो ध्यान रखना है कहाँ पर प्रेजेंट होता है, ट्रैकिया के पीछे प्रेजेंट होता है, 25 सेंटीमीटर लॉन्ग एक ट्यूब के समान है। लंबवत फ्लैप पाए जाते हैं जो एयर की एंट्री को रो-, रोकते हैं, जिससे वायु अंदर प्रवेश नहीं करती है, ठीक है। फिर यहाँ पर एक आपको संकोचक भी देखने मिलता है, जिसको आप क्या बोलेंगे, गैस्ट्रो इसोफेगस स्फिंक्टर, जिसको अगर हम देखें तो आपको बोलेंगे आमाशय इसोफेगस ग्रासनीय संकोचक, ठीक है। आपके एनसीईआरटी के अंदर मेंशन है इस, इस संकोचक का नाम, तो ये भी आपने ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। जिसको हम ट्रू वाल्व नहीं बोलेंगे, क्योंकि ट्रू वाल्व कभी भी बैकफ्लो को शो नहीं करेगा, लेकिन यहाँ पर वॉमिटिंग जैसे केस में जो कि एक डिजीज़ है उसमें क्या होता है, आपका एक ये बैकफ्लो को शो करता है, क्योंकि जो आमाशय में प्रेजेंट होता है वो सारा कहाँ वापस वापस से मुख गुहा से बाहर निकल जाता है, ठीक है, ध्यान रखना है। लेकिन लाइका वॉल्व भी होता है ये, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना है, ठीक है। तो और ये आपका एक इम्पोर्टेंट चीज़ है गांठी ढक्कन, इसके बारे में भी, एपिग्लोटिस के बारे में भी आपने याद रखना है, ठीक है। बाकी आप अब आप अपनी एनसीईआरटी को पढ़ेंगे, जहाँ तक ग्रास नली आपको बताई गई है, जो इसोफेगस बताया गया है, वहाँ तक आप अब अपनी एनसीईआरटी को पढ़ेंगे तो देखना बहुत अच्छे से समझ आएगी कि एनसीईआरटी में क्या लिखा है। एनसीईआरटी को ऐसे ही पढ़ना होता है, सिर्फ हमने रट्टे नहीं लगाने हैं एनसीईआरटी के कि उसको खोला, इतनी बार रीड कर दिया, हो गया। एनसीईआरटी की कहीं कहीं जो लाइंस होती हैं वो बहुत बड़ी बड़ी, मतलब बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन वाली बात कह जाती हैं, जिसको एक्सप्लेन करना ज़रूरी होता है। इसलिए बच्चे सोचते हैं हमने तो पूरी एनसीईआरटी को पढ़ा था, क्वेश्चन ये आउट ऑफ सिलेबस है, जो कि गलत है। एनसीईआरटी पढ़ने के बाद जो एग्जामिनर है वो कुछ क्वेश्चन ऐसे देता है जिससे आपके कॉन्सेप्ट को चेक किया जाता है, ठीक है। और ह्यूमन फिजियोलॉजी तो देखिए पंद्रह सोलह कभी कभी तो ज़्यादा क्वेश्चन सीधे यहीं से पूछे जाते हैं ह्यूमन फिजियोलॉजी से, तीस से पैंतीस तक क्वेश्चन यहाँ से ह्यूमन फिजियोलॉजी से आपके पूछे गए हैं। तो इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपने इस पार्ट को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। और दूसरा बच्चों का रिक्वेस्ट है, डेली वीडियो को अपलोड कीजिए। डेली वीडियो अपलोड करने से आप मतलब डेली आपको भी तो एक्टिव रहना है। डेली वीडियो अपलोड करने से क्या हो जाएगा, आप कोई रिस्पॉन्स नहीं देते, कोई क्वेश्चन पूछा जाए कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं करते, जो कि गलत है। आंसर किया कीजिए, ठीक है। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.